तो कैसे आप सभी आशा करता हूँ कि बहुत ही बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो सर्वप्रथम तो स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी रूट में। आज ये जो वीडियो है, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा ही कि जो 15 मार्क्स की डॉक्यूमेंट्स इवैल्यूएशन है उसके रिगार्डिंग है। देखिए, ये कोई बर्निंग इशू नहीं था कैबिनेट में कि जो 15 नंबर की डॉक्यूमेंट इवैल्यूएशन है इसे समाप्त किया जाए या रखा जाए या इसमें कोई अमेंडमेंट किया जाए, लेकिन ये डिसीजन आया है कैबिनेट में जो आज मीटिंग हुई है जयराम ठाकुर जी की अध्यक्षता में, तो इसमें डिसीजन आया है कि जो 15 नंबर की डॉक्यूमेंट इवैल्यूएशन होगी वो अब समाप्त कर दी जाएगी। देखिए यहाँ पे एक कटिंग है, यहाँ पे साफ साफ दिया गया है कि जो 15 नंबर की डॉक्यूमेंट इवैल्यूएशन होगी, it has decided to dispense with the process of 15 mark evaluation and enhancement of weightage of written test from 85 to 100 marks for direct recru-, recruitment of class third post of enhanced more objective selection in transparent manner. देखिए ट्रांसपेरेंट मैनर में रिक्रूटमेंट कंडक्ट करवाने के लिए अब क्या किया गया है, इस 15 नंबर की जो डॉक्यूमेंट इवैल्यूएशन है इसको समाप्त कर दिया है और जो 85 का क्वेश्चन पेपर होता था अब वो 100 नंबर का क्वेश्चन पेपर होगा। इसका मतलब क्या है कि जो 85 क्वेश्चन पहले स्टूडेंट के हाथ में होते थे और 15 नंबर उनके हाथ में लगभग कह सकते हैं कि नहीं होते थे, और अब जो 15 नंबर है ये भी स्टूडेंट के हाथ में आ गए हैं, पूरे 100 मार्क्स अब स्टूडेंट के हाथ में हैं। क्योंकि ये कुछ के लिए तो खुशखबरी है, कुछ के लिए शायद खुशखबरी नहीं है, क्योंकि कुछ लोगों के डॉक्यूमेंटेशन में पंद्रह में से 15 में से अच्छे नंबर बन जाते थे, लेकिन कुछ के 15 में से अच्छे नंबर नहीं बन पाते थे। तो अब ये ट्रांसपेरेंट मैनर में होना लाजमी है, क्योंकि अब जो 100 मार्क्स है संपूर्ण 100 नंबर अब स्टूडेंट के हाथ में होंगी। तो आशा करता हूँ आपको यह जानकारी अच्छी लगी और यह कैबिनेट का डिसीजन भी मेरे नज़रिए से तो बहुत ही सही है, क्योंकि इसमें अब जो 15 मार्क्स होते थे, क्योंकि एक, क्योंकि रिटर्न के पश्चात एक एक नंबर बहुत ज़्यादा मायने रखता है और ये 15 नंबर में से कुछ को 7 नंबर मिल जाते थे और कुछ 2-3 में अटके रहते थे। तो ये 5 नंबर का जो डिफरेंस है यह ऐसे कैंडिडेट, ऐसे कैंडिडेटों के लिए सिरदर्दी थी जिनके 2-3 नंबर बनते हैं और वो कंप्लीट 7-8 के वालों के साथ करते थे। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।